आपके स्टोर से सामान ग्राहक तक झटपट पहुंचाने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
वित्त मंत्रालय की हालिया रिपोर्ट के मुताबिक भारत में खुदरा महंगाई की मुख्य वजह खाद्य व कच्चे तेल की कीमतों में होने वाली बढ़ोतरी है और इन दोनों की कीमतों में बढ़ोतरी के लिए कारक जिम्मेदार है। खाद्य तेल की बढ़ती कीमतों पर रोक के लिए किए गए उपाय से मई में थोड़ी राहत मिलती दिखी है और उम्मीद है कि आगे और राहत मिलेगी। पिछले 5 महीनों में खुदरा महंगाई दर rbi द्वारा तय 6% की अधिकतम सीमा से ऊपर चल रही है। वित्त मंत्रालय की रिपोर्ट के मुताबिक भारत अपनी ज़रूरत का 60% खाद्य तेल आयात करता है। इस साल मार्च में खाद्य तेल की खुदरा कीमतों में पिछले साल मार्च के मुकाबले 18.7% की बढ़ोतरी दर्ज की गई है, क्योंकि इससे पहले रूस यूक्रेन युद्ध की वजह से सूरजमुखी के तेल की सप्लाई बाधित हो गई थी, जिससे घरेलू स्तर पर सोयाबीन और पाम तेल के दाम में बढ़ोतरी हो गई थी। मार्च के बाद इस साल अप्रैल में खाद्य तेल के खुदरा दाम में 17.3% की बढ़ोतरी रही और मई में ये बढ़ोतरी कम होकर 13.3% रह गई है, क्योंकि इंडोनेशिया ने पाम तेल के निर्यात पर जो रोक लगाई थी उसे हटा लिया गया है और सरकार ने खाद्य तेल के आयात पर लगने वाले शुल्क में कटौती कर दी है। वहीं वित्त मंत्रालय की रिपोर्ट के मुताबिक गैर खाद्य वस्तुओं की खुदरा कीमत मुख्य रूप से कच्चे तेल के दाम में इजाफा से प्रभावित हो रही है। इस साल अप्रैल में ब्रेंट crude की कीमत औसतन $105.8 प्रति बैरल रही, जो इस साल मई में औसतन कीमत बढ़कर $112.4 प्रति बैरल हो गई। इसकी मुख्य वजह ये है कि चीन में कोरोना कम होने से वहां तेल की मांग बढ़ गई है और यूरोप के देशों में दिसंबर तक रूस से होने वाले तेल आयात में 90% की कटौती का फैसला किया गया है। भारत अपनी ज़रूरत का 80% कच्चा तेल आयात करता है। ऐसे में ये काफ़ी महत्वपूर्ण होगा कि भारत सस्ते दाम पर तेल बेचने को तैयार देशों से कितनी अधिक मात्रा में तेल खरीद पाता है। Bureau report, Market Times TV.